शरीर में कमजोरी महसूस हो तो क्या खाना चाहिए, जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जिस क्षण हम ऊर्जा में कमी या थकान महसूस करते हैं, हम अपने आप को बेहतर बनाने के लिए अलग-अलग चीज़ें अपनाते हैं। लेकिन क्या ये विकल्प मदद करते हैं? डॉक्टरों और पोषण विशेषज्ञों का मानना है कि वे प्रारंभिक ऊर्जा स्तर प्रदान कर सकते हैं, लेकिन जल्द ही स्तर गिर जाते हैं और हम अंत में पहले की तुलना में अधिक कमजोर महसूस करते हैं। इस वीडियो में हम कमजोरी के लिए कुछ खाद्य पदार्थ का सुझाव देने जा रहे हैं जो आपको ऊर्जा देने के साथ-साथ कमजोरी दूर करने में मदद करेंगे। पहला है ताज़े फल और सब्जियां। सलाद के कटोरे या फलों की सेवा की शक्ति को कम मत समझिए। ताज़े फल और सब्जियां महत्वपूर्ण पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं। यह मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने और ऊर्जा के स्तर में सुधार करने में मदद करती हैं। फल या सब्जी जितनी ताज़ी होगी आपकी सेहत के लिए उतनी ही अच्छी होगी। साथ ही प्रदान की गई ऊर्जा अधिक सुसंगत दर पर होती है और यह शरीर को मानसिक और शारीरिक श्रम की मांग के साथ बेहतर ढंग से सामना करने में मदद करती है। यह आदर्श खाद्य पदार्थ है जो थकान और डिप्रेशन को रोकते हैं। अगला है गैर कैफीन युक्त पेय के साथ हाइड्रेटेड रहें। रोजाना एक या दो कप कॉफ़ी तो ठीक है, लेकिन जब कॉफ़ी हर घंटे पीने की आदत बन जाए तो यह सेहत के लिए हानिकारक होती है। इसके बजाय आप कम ऊर्जा के स्तर पर ज्वार में मदद के लिए ताज़े फलों के रस, मिल्क शेक, ग्रीन टी या स्मूदी चुन सकते हैं। वे उन खाद्य पदार्थों के लिए पौष्टिक विकल्प बनाते हैं जो थकान को रोकते हैं। अगला है जल का सेवन करें। जब भी हम थके हुए होते हैं लगभग हमेशा डिहाइड्रेशन का हिसाब रखना भूल जाते हैं। पानी बिना किसी कैलोरी को जोड़े शरीर को बेहतर तरीके से काम करने में मदद करता है। अपनी ऊर्जा के स्तर को बनाए रखने के लिए दिन में दो से तीन लीटर पानी जरूर पिएं। अगला है प्रोटीन। खाने में प्रोटीन जैसी कमजोरी से कोई लड़ नहीं सकता। बीन्स, टोफू, पनीर और स्प्राउट्स ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जो थकान से लड़ते हैं। इनमें से अधिकांश मैग्नीशियम से भरपूर होते हैं जो ऊर्जा के स्तर को बहाल करने में बहुत मदद करते हैं। अगला है साबुत अनाज और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। हम में से अधिकांश लोग थोड़ी अतिरिक्त नींद के लिए नाश्ता छोड़ देते हैं या भोजन के लिए मैदे से बने खाद्य पदार्थ या उच्च कैलोरी वाले स्नैक्स जैसे अस्वास्थ्यकर विकल्प चुनते हैं। पूरे दिन ऊर्जा के स्तर को स्थिर रखने के लिए दलिया को नाश्ता के रूप में खाने का फैसला करें या साबुत अनाज के विकल्प जैसे whole wheat pancake, multigrain sandwich या क्विनोआ का सेवन करें। इसमें उच्च मात्रा में अच्छी गुणवत्ता वाले कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो हमारे दिमाग और मांसपेशियों को एनर्जी प्रदान करते हैं, इसलिए यह कुशलता से काम करते हैं और थकान और कमजोरी से लड़ने के लिए बढ़िया भोजन बनाते हैं। नाश्ता छोड़ देते हैं या भोजन के लिए मैदे से बने खाद्य पदार्थ या उच्च कैलोरी वाले स्नैक्स जैसे अस्वास्थ्यकर विकल्प चुनते हैं। पूरे दिन ऊर्जा के स्तर को स्थिर रखने के लिए दलिया को नाश्ता के रूप में खाने का फैसला करें या साबुत अनाज के विकल्प जैसे whole wheat pancake, multigrain sandwich या क्विनोआ का सेवन करें। इसमें उच्च मात्रा में अच्छी गुणवत्ता वाले कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो हमारे दिमाग और मांसपेशियों को एनर्जी प्रदान करते हैं, इसलिए यह कुशलता से काम करते हैं और थकान और कमजोरी से लड़ने के लिए बढ़िया भोजन बनाते हैं, प्रदान करते हैं, इसलिए यह कुशलता से काम करते हैं और थकान और कमजोरी से लड़ने के लिए बढ़िया भोजन बनाते हैं, बढ़िया भोजन बनाते हैं।